Hello what's up guys my name is Pinoot Badu Thafa and today in this video we will see 10 features of MIUI version 9.5.1.0 Mal Mipha stable of तो देखे guys सबसे पहले में आपको बताता हूँ सबसे पहला है वो है फैबरेट फोल्डर जी हाँ guys फैबरेट फोल्डर तो उसके लिए क्या करना है आपको simple gallery में जाना है ठीक है यह तो lock हटा देता हूँ ठीक है देखे gallery में जाना है आपको alright आप देख सकते हों कि यहाँ पे मैं पहले आपको album दिखा देता हूँ album में अगर आप check करोगे तो first में we have recent and then उसके नीचे we have camera ठीक है तो लेकिन मैं अगर photos में जाता हूँ first वाले photo पे मैं अगर click करता हूँ आप देख सकते हैं यहाँ top right corner में guys एक heart का symbol दिखाई देर आपको ठीक है आइकन दिखाई देर आपको just start पे click करना है and this is it guys आपका वो favorite पे select हो चुगा तो आपको बस simply back जाना है अब everyone page click करना आप देख सकते हो now we have this favorite favorite नाम का folder हमारे पाथ आच चुगा है तो यही था हमारा first top most update इसका ठीक है जहाँ पर आप अपने love ones को भी इसमें favorite match कर सके उनकी images को तो guys देखे आप हम second देखे इसका second feature वो है आपका quick search quick search मिन्स क्या आपको simply मेरा हाथ का gesture देखिया हां मैं simply top को आपने हाथ मेंने किया आप देख सकते हो quick search आच चुगा है तो सिर्फ यही पर नहीं आप कोई भी app पर जाए उबस इस तरीके से नीचे से उपर आप हाथ को projects ऐसा कीजिए आप देखे में वापस करता हूं तो आप देख सकते हो Google search आ रहा है तो इस तरीके से आप Google search एकदम quick and easily कर सकते हो ठीक है थर्ड में आपको बता होता हूं guys one time data limit इसका मतलब क्या है ना लेट से आपका दूस आपका hotspot मांगता है ठीक है और आपके पास we know mostly we have that option ठीक हमार पास हो option जहां पर आप देख सकते हो one time data limit दिखाई देरा आपको simply इस पर टैप कीजिए now इस पर data limit पर क्लिक कीजिए now आप size देख सकते हो 50 MB by default मतलब अगर आप अपने फ्रेंड को hotspot दोगे तो 50 MB तक ही use कर पाएगा now अब देखिए अगर आप size पर क्लिक कर तो इस तरह से आगे जो भी आप hotspot दोगे वह max 509 MB तक ही use कर पाएगा फिला तो मैं इसको आप कर देता हूं ठीक है now guys मैं आपको फोर्थ फीचर से बता तो फोर्थ फीचर गाइस बहुत best है let's say आपको group करना है ठीक है आपकी icons को जितने भी apps है तो simply आपको देखिए जैस दबल हाथ के थुरू I hope आपको वो समझ में आयरा है मैं क्या वड़ो क्योंकि मैं अपने hand के movement को नहीं दिखा पा रहा हूं simply तो इस तरह से देखिए आप इसको किसी को भी click कीजिए and आप देख सकते टॉप पे we have group का option तो आपको group पे click करना है boom guys देख आप देख सकते इस आप सुसी जैसर को follow कीजिए jump out करने की वाले को ठीक है इस पर click कीजिए इस पर click कीजिए आप देख सकते यह job ऐसा दिखाई जा रहा ना long प्रेस करना और simply भार आ जाना तो इस तरह के से एक एक करके आप इनको भार आके रख सकते हो ठीक है तो guys अब हम देख लेते है हमार 5th feature तो मैं बता दे तो 5th feature बहुत best है वो quick dial है आप देख सकते हो यह मेरा homepage अगर मैं इस पर 5 पर थोड़ा सा लंबा प्रेस करूंगा आप देख सकते हो all right वा नहीं देखिए मैं फिर से एक बार long प्रेस करता हूँ आप देखिए automatic दिरसदा है यह जो भाया उनको call तो मैं नमबर डायल भी नहीं किया फिर भी है कैसे बार देखिए guys let's say मैं आप 2 पर long प्रेस करता हूँ ठीक है आप देख सकते हो assign a quick dial number to this button मतलब अपने 2 को प्रेस के next time आप इस पर को एक number देजे let's say मैं क्या करता हूँ मैं अपने पापा का number लिख देता हूँ ठीक है देखिए पापा लिख देता हूँ मैं इस इन पर मैंने जैसे लिखा तो आप next time देखिए मैं back गया ठीक है फोन पर आया मैं अगर मैं 2 को थालका सा long प्रेस करूँगा देखिए by default मेरे पापा को call जाए तो इस तरीके से quick dial बहुत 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 है ठीक है क्योंकि आप ऐसा सकते है आप गीने चुने 5 दस को ही call करते हो तो 5 दस तरीक है तो फट से बांद लगाद हो फस्निमर वाल को call चली जाए की बहुत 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 है ठीक है अब क्या किज आपको बताऊना तो वह security का feature अब क्या किज अपने security आप आप पे i Scar pretend howak now you will see a game speed booster game speed booster basically अगर आप heavy games केलते हो तो उसको optimize performance करता है then बहुत बार connection का problem आता है कि नि तो उसको भी ये ठीक करेगा and last one is the D&D mode D&D means do not disturb आप hotels में भी दे है कि नि hotels में भी देखते होंगे D&D लिखा रहाता है बार डोर में तो basically क्या कि game खिलते हो तो कभी-कभी button प्रेस हो जाता है उपर का कुछ volume up-down हो जाता है तो वो सब को ये क्या कर देगा guys मतलब आप देख सकते हो turn off कर देगा तो ठीक है मतलब अगर बटन पर प्रेस हो भी गया तो वो कुछ work नहीं करेगा तो basically बहुत बेस्ट हैगी game speed booster करके alright guys now we will see this 7th feature sir मैं आपको बता दे तो 7th feature जो वो automatic download है तो क्या करना है आपको अपने setting पे जाना है ठीक है setting पे गया about phone पे जाना ठीक है system update पे click किजा आप देख सकते हो top पे ये 3 dots दिखाई देरी vertically तो now we have this auto updates ठीक है तो auto update पे अगर आप जाओगे ना तो यहाँ पे देख सकते automatically update भी हमारे पास option है now एक और option आजाता है download using mobile data let's say Jio का अगर आप में से बहुत को ऐसा लगता है कि रात के 11 से 12 एक के बहुत speed आती तो आप क्या कीज़े simply यहाँ पे time set कर दीजे और इस इन सब को आप कर दीजे ठीक है और क्या कीज़े यहाँ पे रात की 10 बज़े का तो already by default दिया हुआ है आप क्या कीज़े 12 कर दीजे okay और यह कितना है 22 I think 10 होता है तो इस तरह कैसे आप कर सकते है मनलब timing set कर देजे इस इतने बज़े से इतने बज़े के विछ मेरा mobile data के through update हो जाना चाहिए तो आप यह कर सकते हो ठीक है all right guys now we will see the eight features में आपको बता देता हूँ eight वाला जो features है वो क्या है gallery again अगर आप जयान से देखोगे इस पे three dot पे right corner पे we have new option जो की है free of space free of space पे आपको जाना है आप देख सकते हो automatic यह basically आपकी gallery के लिए आप देख सकते हो 2.5g भी बहुत ज्यादा में remove की करने वाला अगर आपको cannot यहाँ पे नीचे आप देख सकते हो clear दिखाए दे रहा clear पे आपको click कर देना आपको यह सारे clear हो जाएंगे now we will see the 9th option 9th option में अगर मैं आपको पताओ तो simply आप folder पे जाएंगे यहाँ पे भी आपको 2 shortcut दिखाए देंगे अपने notice नहीं कहाएंगे यहाँ पे टॉप यह जो दिखाए दे रहा 3 icon bar इस पे click कीजिए now am i drop पे अगर आप जाओगे तो basically यहाँ पे क्या बाता है कि am i drop and we have one more am i mover तो अगर आपन आप send पे click करेंगा अला कि मैं तो यह कभी use करता है नहीं ठीक है लेकिन all right मैं आपको दिखा देता हूं इसको मैं deny कर देता हूं फिलाल तो इसको exit कर देता हूं तो इसमें क्या हो जाएगा कि कभी कभी क्या होता connection lost हो जाती थी let's say 90% में आके connection lost हुआ तो वापस से restart हो दा I mean वापस से send ओनक करना पड़ता था न but this time guys इसमें an mi mover में अगर 90 पे आके stop हो गया था आपका data connection गया या कुछ हुआ problem then next time आप करोगे तो वापस हो 90 के बात से होगा and we have one more option की अब बीना data के बीना internet के भी आप simply इसको share कर सकते हो ठीक है तो मतलब ऐसा बोल सकते हूँ कि resume वाला function जहां पर अगर 80 पर खताम हो गया तो 80 के बात का ही send करना है वह हम कर सकते है and guys now last मैं आपको बता देता हूँ last हमारा जो future है वह मैं आपकर बता हूँ तो वह am i roaming है इसके बार मालूम था am i roaming basically क्या बोलता है कि अगर आप अपने set से छोड़के दुसरे set जारो obviously आपको roaming लगने वाला तो यह बोलता है कि आप simply इसको get start पर click करो आपको sim card change करने की जरूरत नहीं है इसे को ही हमारे sim को use करो तो मनलब इस app को start करो और सस्थे में अपना data beta जो है वो चलाना है चलाओ ठीक है तो guys यह थे मेरे top 10 futures and I hope आपको यह बहुत पसंद आया होंगे यह video आपको जरूर पसंद आओगा तो guys अगर आपको video पसंद आया please इसको like कीजेगा अपने जितने friends से सबके साथ इसको share जरूर कीजे thank you so much take care